शहबाज़ शरीफ आज विपक्ष के नेता से मिलकर नाम फाइनल करेंगे पाक का केयरटेकर PM कौन? आज बैठक, US बोला नज़र है संसद भंग होने पर आगे क्या होगा, क्या है संसद भंग करने की प्रक्रिया? अगर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से सिफारिश करते हैं तो नैशनल असेंबली को समय से पहले भी भंग किया जा सकता है। अगर राष्ट्रपति सिफारिश के 48 घंटे के भीतर संसद भंग करने में विफल रहते हैं तो वह खुद ही भंग मानी जाती है। भंग हो जाने पर कैबिनेट के सभी सदस्य पद से हट जाते हैं। नैशनल असेंबली अब तक दो ही बार अपना कार्यकाल पूरा कर पाई है, एक बार 2013 में और फिर 2018 में। चुनाव आयोग की भूमिका वकीलों से बोले इमरान, जेल से बाहर निकालो, यहां नहीं रहना चाहता। पीटीआई इस्लामाबाद। जेल में बंद इमरान खान ने अपने वकीलों से कहा है कि उन्हें अक जेल से बाहर निकाला जाए क्योंकि वह ऐसी कोठरी में नहीं रहना चाहते जहां दिन में मविख्यां और रात में कीड़े मकोड़े भरे रहते हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इमरान ने अपनी कानूनी टीम से कहा है कि वह जेल में नहीं रहना चाहते। उनके वकील नईम हैदर पंजोथा को सोमवार को जेल अधिकारियों ने उनसे मिलने की इजाज़त दी थी। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल बदलने की इमरान खान की अर्जी पर पाकिस्तान सरकार और पंजाब की प्रांतीय सरकार से जवाब मांगा है। इमरान अभी अटक जेल में है, भीतर आम चुनाव कराना होगा। बीसीपी निष्पक्ष चुनाव के लिए बाध्य है। अंतरिम सरकार क्या काम? चुनाव से पहले के समय के बीच अंतरिम या कार्यवाहक सरकार बनाई जाती है। इसका पहला काम देश में स्वतंत्र चुनाव के लिए अनुकूल माहौल तैयार करना होता है। इसके अलावा रोजाना के काम करना भी इसकी जिम्मेदारी है। क्यों नियुक्ति कौन करता है? कार्यवाहक सरकार की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। निवर्तमान प्रधानमंत्री और संसद में विपक्ष के नेता का सहयोग इसमें जरूरी होता है। पाकिस्तान की नैशनल असेंबली का कार्यकाल 12 अगस्त को पूरा होना था। पीटीआई इस्लामाबाद कार्यकाल पूरा करती तो 60 दिनों में चुनावी प्रक्रिया करानी होती। पाकिस्तान के मसले पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज़ शरीफ ने बुधवार को संसद में एक तरह से अपने विदाई भाषण में कहा कि वह संसद को समय से पहले भंग करने की सिफारिश के बारे में चिंतित हैं। राष्ट्रपति आरिफ अल्वी को भेज रहे हैं। कार्रवाई जो पाकिस्तान पर अमेरिका ने कहा कि हम स्थिति पर नज़र बनाए हुए हैं। प्रवक्ता जॉन केरी ने कहा, हम स्पष्ट रूप से किसी भी कार्रवाई दे सकती है। उन्होंने ये भी कहा कि हम पाकिस्तान के साथ आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए हितों को साया करते हैं। माना जा रहा कि वोटिंग में कई महीनों की देरी हो सकती है क्योंकि चुनाव आयोग नई संबोधन में शहबाज़ शरीफ ने कहा कि विपक्ष के नेता राजाता के लिए गुरुवार को बैठक की जाएगी। बैठक में दोनों ओर से दिए गए नामों पर चर्चा होगी। शहबाज ने कहा, संविधान के मुताबिक हमारे पास किसी फैसले पर पहुंचने के लिए तीन दिन का समय है। निर्वाचन क्षेत्रों का दोबारा तय करने वाला है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि चुनाव में किसी भी तरह की देरी से जनता का गुस्सा भड़क सकता है और पाकिस्तान में अनिश्चितता बढ़ सकती है। पूर्व प्रधानमंत्री खासतौर पर हिंसक या स्पष्ट रूप से में अस्थिरता में योगदान। वैसे तो संसद का कार्यकाल 12 अगस्त किसी भी अन्य देश को पूरा हो रहा है, लेकिन तीन दिन पहले ही इसे भंग करने का फैसला किया गया है। संसद में प्रधानमंत्री के तौर पर आखिरी प्रधानमंत्री रियाज के के साथ नाम पर चर्चा। शहबाज़ शरीफ जनाना पाकिस्तान के संविधान के मुताबिक संसद समय से पहले भंग होती है तो नब्बे दिनों के भीतर चुनाव कराने होते हैं। अगर यह इमरान खान को सजा पाँच साल के लिए घोषित किए जा चुके के आधार पर सका होने के साथ ही वह चुनाव लड़ने से अयोग्य हैं। पूरा होने के साठ दिनों के भीतर या पहले एनबीटी समझिए खबरों के एम्स चुनाव कब होंगे, अब यही है सवाल। पाकिस्तान में संसद भंग होने के बाद एक बार फिर राजनीतिक उथल पुथल का माहौल शुरू हो सकता है।
संसद भंग होने के 90 दिनों के भीतर चुनाव कराना होता है। हालांकि एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि इसमें महीनों खींच सकते हैं। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने 2023 की जनगणना के परिणामों को मंजूरी दी है। चुनाव आयोग के एक वरिष्ठ अधिकारी का कहना है कि आयोग अब नए सिरे से परिसीमन करने के लिए कानूनी रूप से बाध्य है। इसमें कम से कम चार महीने लगेंगे। वोटर लिस्ट भी नए सिरे से बनानी होगी। कह ये भी जा रहा है कि यह पूरी कवायद अगले साल मार्च या अप्रैल तक के लिए स्थगित की जा सकती है। पूर्व PM इमरान खान चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। एक अहम नेता का इसमें शामिल न होना भी सवाल खड़े करेगा। हालांकि इस बीच नजरें यहां केयरटेकर प्रधानमंत्री के चुनाव पर टिकी है।